Hello dear students, welcome to everyone. दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, आपके सामने लिखा हुआ है month and date based puzzle. तो आज आप लोगों के सामने मैं नेक्स्ट पार्ट इसका लेकर के आया हूँ, month and date based puzzle का। तो आइए हम लोग कंटिन्यू करते हैं, ठीक है।
Hello dear students, welcome to everyone. दोस्तों, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन के सामने आपके लिखा हुआ है month and date based puzzle. तो आज आप लोगों के सामने मैं इसका नेक्स्ट पार्ट लेकर के आया हूं। आइए हम लोग कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। आप देखेंगे एक क्वेश्चन है, six persons A B C D E and F were born on two different dates, either 7 or 15 of three different months, October, November and December of the same year, ठीक है। तो जैसा कि मैं हमेशा कहता हूं कि ना ही मंथ का नाम पढ़ना जरूरी है, ना ही डेट पढ़ना जरूरी है, शॉर्ट एंड स्वीट में काम करना है आपको। तो यहाँ पर हम सिक्स पर्सन का नाम लिखने नहीं लिखेंगे, क्या लिखेंगे, मंथ लिखेंगे, क्योंकि ये मंथ बेस्ड पजल है। तो यहाँ पर हम मंथ को प्रायोरिटी देंगे। बात समझ में आ रही है? तो हमने मंथ को प्रायोरिटी दिया, यहाँ पर क्या लिख दिया, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर लिखेंगे पहले, ठीक है। तो ये हो जाएगा अक्टूबर, देन ये हो गया नवंबर, देन ये हो गया दिसंबर, ठीक है। यहाँ से टू, टू और टू, ये हो जाएगा टू, टू एंड टू, ठीक है। दो डेट है आपका सात और पंद्रह, तो ऐसे लिख दीजिए सात और पंद्रह। हर एक महीने की दो तारीख होंगी, पहले सात आएगा फिर पंद्रह, अक्टूबर में भी, देन नवंबर में भी, देन दिसंबर में भी। हमने दो पॉसिबिलिटी कंसीडर की है, एक इधर लेंगे एक इधर लेंगे, ठीक है। आगे कहता है B was born in the month which has an odd number of days, ठीक है, but on a prime number date. तो आपके पास प्राइम नंबर क्या है, पंद्रह तो है नहीं, सात ही प्राइम नंबर है, मतलब बी जो है वह सात तारीख को है। ये बात तो क्लियर हो गई। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्या थी कि B was born in the month which has an odd number of days. Odd number of days का मतलब क्या था, आपको पता जो महीने हैं उसमें हमारे पास या तो थर्टी डेज है या फिर थर्टी वन डेज है। तो जो बी है वह थर्टी वन डेज में बॉर्न है, ये आपको समझ में आया होगा, क्योंकि उसने कहा है कि B was born in the month which has an odd number of days. तो बी सात तारीख को इकतीस दिन वाले महीने में, तो इकतीस दिन वाले महीने कौन कौन से, एक तो अक्टूबर है और दूसरा दिसंबर है, क्योंकि नवंबर में होते हैं थर्टी डेज, ठीक है। तो अक्टूबर की सात तारीख को हो सकता है बी, या फिर दिसंबर की सात तारीख को, तो या तो बी यहाँ होगा या फिर बी अपना यहाँ होगा। क्लियर है बात? आगे बात करते हैं। Only two person were born between B and A. B and A के बीच कितने हैं, केवल दो ही लोग हैं, तो दो छोड़कर ये आ जाएगा ए, इसमें दो छोड़कर ये हो जाएगा ए, कोई दिक्कत? बी एंड ए के बीच केवल दो ही पर्सन है। आगे कहता है the number of person born before A is one less than the number of person born after E. इसका मीनिंग क्या हुआ, बी के पहले, ध्यान दीजिएगा, सॉरी ए के पहले, ए बिफोर इनने बोला है, A before the number of person है ना, born A before is one less than the number of person born after E, A after, ठीक है, ई आफ्टर सॉरी। तो कहता है कि ए बिफोर जो है ये क्या है, वन लेस देन, ऐसे लिख दिया हमने, वन लेस देन है किससे, ई आफ्टर से। समझ में आ रही बात? ई आफ्टर से एक कम है, मतलब ई के बाद जितने लोग हैं उससे एक कम लोग कहाँ है, ए के पहले है। बात समझ में आ रही है क्या? ठीक, तो अब देखो जरा, यहाँ पर ए के पहले एक ही है, अगर ए के पहले एक ही है और ये एक कम है, मतलब ई के बाद दो होंगे, तो ई के बाद दो होंगे तो यहाँ पर आएगा ई, ई के बाद हो गया दो, तभी तो होगा ना ई के बाद दो और ए के पहले एक कम, तो दो से एक कम एक हो जाएगा। यहाँ पर ए के पहले कितने, तीन है, ए के पहले तीन है तो ई के बाद कितने होंगे, चार होंगे ई के बाद, तो दो और दो चार, ई हो जाएगा। जैसे अगर मैं कहूँ कि ए के पहले एक कम है मतलब ई के बाद एक ज्यादा है, आप ऐसे भी कह सकते हैं, एक ही बात है। मेरे पास अगर दो रुपए कम है आपसे, मीन्स आपका दो रुपए ज्यादा है। मेरे पास अगर एक रुपए कम है मतलब आपके पास एक रुपए ज्यादा है, एक ही बात है। तो अगर ए के पहले एक कम है ई आफ्टर से, मतलब ई आफ्टर एक ज्यादा हो गया ए बिफोर से। क्लियर, बात समझ में आ रही है? Next, C was born two person after F. C जो है एफ के दो पर्सन बाद है, टू पर्सन आफ्टर मीन्स बीच में एक ही होता है, ये बात मैं कई बार आपको एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो सी जो है एफ के दो पर्सन बाद मीन्स बीच में एक ही होगा, तो यहाँ पर आएगा एफ और ये एक छोड़ करके सी हो जाएगा। ठीक, इस वाले में बात करें, यहाँ पर एफ नहीं रख सकता हूँ मैं, तो फिर यहाँ पर एफ को रखना पड़ेगा, एफ के दो पर्सन बाद मतलब सी हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर है? Next, D was not born in the same month as C. तो अब देखो यहाँ पर तो डी आएगा और यहाँ पर आएगा डी, तो डी सी के महीने में नहीं है तो ये गलत हो गया और ये वाला सही हो जाएगा। बात समझ में आई क्या? आप इसे कॉपी कर लीजिए, फिर हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ठीक है।
चलिए देखिए, कहता है which of the following information is true about F. F के बारे में कौन सी इंफॉर्मेशन ट्रू है? तो देखिए जरा एफ जो है क्या है, F was born on non prime number date. Non prime number date, तो एफ तो प्राइम नंबर पर है, तो ये ट्रू नहीं है, फॉल्स हो गया। अगला F was born 3 person before E, क्या एफ ई से 3 पर्सन बिफोर है? देखो 1 2 3 बिल्कुल सही है, तो ये वाली बात सही है। और जब यहाँ पर बी सही हो गया तो यहाँ पर कहीं भी ऐसा ऑप्शन तो है नहीं कि दो ऑप्शन होगा 1 2 या फिर 2 3 ऐसा, तो मतलब यहीं पर आपको रुक जाना है, आगे चेक करने की बिल्कुल जरूरत नहीं है, ये अपना सही हो गया। ठीक है, नेक्स्ट है who among the following was born in the same month as D. तो डी के महीने में कौन है? बी है, ऑप्शन हो जाएगा आपका डी ऑप्शन जिसमें बी है। ठीक है, नेक्स्ट है आपका the number of person born before C is 1 less than the number of person born between क्या। तो सी के पहले ध्यान दीजिएगा, तो सी के पहले दो लोग हैं और सी के पहले दो हैं और ये एक कम है, किससे, किसके और किसके बीच। तो अगर ये सी के पहले दो हैं और ये कम है, मतलब जिसके और जिसके बीच भी बोल रहा है उसके बीच में तीन होना चाहिए। तो देखो जरा डी और किसके बीच में तीन है, तो ये डी है और यहाँ पर ए हो जाएगा, ए और डी के बीच में तीन है तो यहाँ पर आएगा ए ऑप्शन, मतलब सी ऑप्शन जिसमें आंसर क्या होगा, ए। ठीक है, समझ में आ रही मेरी बात? Now next, who among the following person was born on December 15। दिसंबर 15 को कौन है? तो भाई दिसंबर 15 को कौन है? अपना डी है, तो आंसर क्या हो जाएगा डी, डी मतलब बी ऑप्शन में डी दिया है। ठीक है, नेक्स्ट है अपना who among the following person was born 3 person after F। F के 3 पर्सन बाद 1 2 3 कौन है? ई है, तो ई या फिर जिसका भी 15 नवंबर को बर्थ हुआ है। तो देखिए जरा the one who was born on fifteenth of November, मतलब बी ऑप्शन करेक्ट है। ठीक है, next question number 6 to 10, try to solve every one.
देखिए जरा, कहता है एट पर्सन्स हैं M N O P Q R S and T planted trees on two different dates, either 12 or 15th of four different months, March, April, May and June of the same year. तो फटाफट लिख देते हैं अपन, ये हो जाएगा मार्च, यहाँ पे आएगा अप्रैल, देन मई और देन हो गया जून। ठीक है, हर एक महीने की दो तारीख है तो दो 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 दो, ठीक है, टू फोर जा एट हो जाएगा, two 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 and then two. ठीक, तारीख है आपका ट्वेल्व एंड फिफ्टीन, तो ऐसे लिख दिया ट्वेल्व एंड फिफ्टीन। ठीक है, कहता है N planted trees on an odd number date of the month having an even number of days. इसका मीनिंग क्या हुआ बेटा, एन ने ऑड नंबर डेट पे किया है, है ना, N planted trees on an odd number date of the month having an even number of day. तो इवन नंबर डे वाले महीने में ऑड डेट में है, तो आपस ऑड डेट क्या है, पंद्रह तारीख है, मतलब एन जो है वो पंद्रह तारीख को है, और इवन नंबर डेज मतलब थर्टी डेज में है, क्योंकि फाइव तो है ही नहीं, दो ही तरीके के महीने हैं, या तो थर्टी डेज वाले या फिर थर्टी वन वाले। तो एन जो है इवन नंबर डेज में मीन्स थर्टी डेज में, तो या तो अप्रैल में होगा या तो जून में, क्योंकि अप्रैल जून में ही होते हैं थर्टी और मार्च और मई में थर्टी वन होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर अप्रैल में पंद्रह तारीख को हो सकता है या फिर जून में पंद्रह तारीख को हो सकता है। तो हर एक महीने की दो तारीख है आपके पास, बारह और पंद्रह, पहले बारह आएगी फिर पंद्रह, पहले बारह फिर पंद्रह, मतलब या तो पंद्रह अप्रैल मीन्स यहाँ पर आएगा एन, या फिर पंद्रह जून मतलब यहाँ पर आएगा एन। बात समझ में आ रही है? आगे कहता है only two person planted between N and T, N and T के बीच केवल दो ही लोग हैं। Who planted in the month having an odd number of days, मतलब टी जो है कहाँ है, ऑड नंबर में है, और एन और टी के बीच में दो ऑड नंबर वाले, मतलब ऑड नंबर वाले डे में है, ऐसे महीने में जिसमें ऑड नंबर डे है ना, और एन और टी के बीच कितने हैं, दो पर्सन है, तो दो छोड़कर यहाँ आएगा टी। इस वाले में एन दो छोड़कर टी ऊपर भी जा सकता है, दो छोड़कर टी नीचे भी आ सकता है, लेकिन उसने कहा है कि टी ऐसे महीने में जिसमें ऑड नंबर है, तो जून में तो थर्टी ही होंगे, तो यहाँ नहीं आएगा, ऊपर जाएगा, तो दो छोड़ करके आ जाएगा टी। क्लियर है? तो एन और टी के बीच में दो पर्सन हो जाएँगे, और टी कहाँ है, ऐसे महीने में जिसमें ऑड डे है, मीन्स थर्टी वन डेज है। क्लियर? नेक्स्ट है अपना as many person planted tree before T as after P, जितने लोग टी के पहले हैं उतने पी के बाद हैं, तो यहाँ पर टी के पहले कोई नहीं है तो पी को यहाँ रख दीजिए, पी के बाद कोई नहीं होगा। इसमें टी के पहले कितने हैं, टू और टू फोर पर्सन, तो दो दो चार यहाँ पर आएगा पी, पी के बाद हो जाएँगे चार लोग। ठीक है। नेक्स्ट है both P and Q planted tree in the same month, P and Q same month में है तो यहाँ पर आएगा क्यू, इसमें यहाँ पर आएगा क्यू। आगे कहता है O planted after Q, O Q के बाद है तो यहाँ तो जगह ही खाली नहीं तो ये बाहर हो जाएगा। इसमें ओ क्यू के बाद है तो ओ यहाँ भी हो सकता है, ओ यहाँ भी हो सकता है, तो अभी लिख देते हैं कि ओ क्यू के बाद है। आगे only three person planted between M and O who planted after R. M और ओ के बीच केवल तीन ही लोग हैं, और हु मतलब किसकी बात हो रही है, ओ की बात हो रही है, क्योंकि हु का मतलब होता है जो भी उसके जस्ट पहले उसी को हु रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो मतलब हु मतलब ओ की बात हो रही है तो ओ कहाँ है, आर के बाद है। अगर ओ आर के बाद है, ओ जो है आर के बाद है, और ओ और एम के बीच कितने पर्सन है, तीन पर्सन है। ठीक है, तो क्यू के बाद भी ओ है, आर के बाद भी ओ है। आप देखिए क्यू के बाद भी ओ है, आर के बाद भी ओ है, तो हम कह सकते हैं कि अपना आर कहाँ होगा, यहाँ होगा। ठीक है, लेकिन उनने कहा एम और ओ के बीच केवल तीन ही लोग हैं, तो फिर ओ को यहाँ रखना पड़ेगा, ओ को यहाँ रखना पड़ेगा। बात समझ में आ रही है? क्योंकि अगर आप यहाँ ओ को रखते हैं तो एम और ओ के बीच में थ्री पर्सन रखना है, इस चीज को समझें आप, एम और ओ के बीच में थ्री पर्सन रखना है आपको। अगर आप यहाँ ओ रखते हैं तो वन टू थ्री, फिर एम रखने की जगह कहीं नहीं मिलेगी। ओ को यहाँ रखा तो वन टू थ्री, यहाँ पर आ जाएगा क्या अपना एम। और चूँकि ओ जो है क्यू के भी बाद है, आर के भी बाद है, तो ओ तो है ही है क्यू के बाद, आर के भी बाद है, तो आर को हम रख देते हैं यहाँ। अब जो बची हुई जगह है वो किसी और की हो जाएगी, तो अब नाम पढ़ लीजिए, जो भी बचा उसको यहाँ पुट कर दीजिए। एम एन ओ, कौन बच गया है भाई, ओ हो गया है, P Q R S, Q बचा है, आर हो गया है, एस हो गया क्या, नहीं, एस ही बचा है तो एस को यहाँ रख देते हैं। ठीक है, जो भी नाम बचेगा उसको यहाँ पुट कर देने का। होपफुली हर एक बच्चे को समझ में आया होगा। इस तरीके से आपकी पूरी पजल अरेंज हो चुकी है। आप इसे कॉपी कर लीजिए, फिर क्वेश्चंस पर चलते हैं। ठीक है ना।
चलिए देखिए, कहता हूँ among the following person planted trees on May 15। भाई देखिए जरा, मई में 15 को कौन है? ओ है, आपके पास डायरेक्टली ओ ऑप्शन नहीं है, तो जरा देखिए A option, the one who planted trees immediately after N, क्या एन के तुरंत बाद है ओ? नहीं, तो ये बाहर हो गया। तो जब चार ऑप्शन गलत हैं तो यही एक सही ऑप्शन, ठीक है। अभी एग्जाम नहीं इसलिए मिला लेते हैं, एग्जाम में मत मिलाइएगा। The one who planted trees immediately before S, S के तुरंत पहले ओ ही है ना, तो ये बिल्कुल सही है, क्लियर है। Now next, no one planted trees between R and किसके, ठीक है, तो ये आर है और एम के बीच कोई भी नहीं, तो आंसर हो जाएगा एम मीन सी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है R Q planted trees on which of the following month and date, तो क्यू ने अप्रैल महीने में 12 तारीख को ट्री प्लांट किया है, तो 12 अप्रैल आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन, ठीक है। नेक्स्ट है फोर ऑफ द फॉलोइंग, क्या सिखाया मैंने, जहां भी ऐसी वर्डिंग आए पूरा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप समझ जाया करिए कि ऑड वन आउट का केस है, ठीक है। Four of the following five are alike in a certain way, मतलब ये पांच ऑप्शन है, इनमें से चार क्या होंगे, अलाइक होंगे, एक जैसे होंगे, इन अ सर्टेन वे, किसी न किसी तरीके से।
Based on the given arrangement and thus form a group, इसलिए उन चारों के एक ग्रुप बन जाएगा। Which one of the following does not belong to that group, मतलब वह कौन है जो इस ग्रुप में नहीं आएगा। कुल मिलाकर ऑड वन आउट है, ठीक है। तो जहाँ भी पूरी रीजनिंग में ऐसी वर्डिंग मिल जाए आगे पढ़ने की बिल्कुल भी जरूरत आपको नहीं है। क्लियर? देखिए पहला ऑप्शन आर है, दूसरा है एम, तीसरा है क्यू, फिर है अपना एस और फिर है अपना टी। तो अगर आप देखेंगे तो आर और एम दोनों ही कहाँ है, मार्च में है, एस जो है जून में है, क्यू अप्रैल में है और टी मई में है। तो हम ये नहीं कह सकते कि महीने वाला काम है, क्योंकि यहाँ पर दो महीने इकतीस दिन के हैं, दो महीने तीस दिन के। अब मतलब डेट की बात आती है तो देखो जरा, ये बारह तारीख को है, ये भी बारह तारीख को है, ये भी बारह तारीख को, ये भी बारह तारीख को, सिर्फ एम ही है जो पंद्रह तारीख को, तो आंसर हो जाएगा एम, मतलब बी ऑप्शन एम कहलाएगा, ठीक है। कभी डेट लेता है, कभी मंथ के दिन लेता है, डेज लेता है, अभी फिलहाल डेट ले रहा है, ठीक है। तो इस बात को आपको ध्यान से सॉल्व करना है, इस चीज को समझ कर लेना, ठीक है। नाउ नेक्स्ट है, which of the following statement is true as per the given arrangement. पहला, P planted trees after O, P O के बाद है, तो क्या पी ओ के बाद नहीं है, ये तो गलत है, हमें ट्रू बताना है। दूसरा, no one planted trees before N, N के पहले कोई नहीं है, ऐसा भी नहीं है, तो ये भी गलत है। Two person planted trees between M and T, M and T के बीच दो लोग हैं, तो ये वाला बिल्कुल सही है, ओनली थर्ड सही है, ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। समझ में आया? Now next question, question 11 to 15, try to solve everyone.
चलिए देखिए, कहता है सिक्स पर्सन है J K L M N and O buy the houses on two different dates, either 11 or 24 of the three different months, March, June and October of the same year. ठीक है, तो लिख देते हैं मार्च, जून एंड अक्टूबर, तीन है, है ना, तीन महीने हैं, हर एक महीने की दो तारीख है, तो तीन और दो पाँच ही, तीन दूना छह हो जाएगा। ठीक है, मार्च, जून एंड अक्टूबर लिख देते हैं, मार्च, जून, अक्टूबर, हर एक महीने की दो दो तारीख है, ऐसे लिख देते हैं दो दो, यहाँ भी दो दो एंड दो। ठीक है, तारीख है इलेवन एंड ट्वेंटी फोर, तो ऐसे लिख दिया ताकि याद रहे। ठीक है, ये अच्छे से लिखेगा इसको, ये इलेवन है, इलेवन एंड ट्वेंटी फोर। ठीक है, कहता है N buys the house on an odd number date of the month having thirty one days. ठीक है, N buy the house on an odd number date, odd date पर है तो आपके पास ऑड डेट क्या है, इलेवन ही है, दो ही डेट है, एक ग्यारह है और एक ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर इवन कहलाएगी, ऑड कहलाएगा इलेवन। ठीक, तो एन ग्यारह तारीख को है। आगे कहता है हैविंग थर्टी वन डेज, तो ग्यारह तारीख में इकतीस दिन वाले कौन से महीने हैं भाई अपने पास, मार्च है और अक्टूबर है, इन दोनों में थर्टी वन होते हैं, जून में थर्टी होते हैं, तो उसको ऑड चाहिए था, थर्टी वन चाहिए था, तो मार्च या फिर अक्टूबर, तो या तो मार्च की ग्यारह तारीख को होगा या अक्टूबर की, तो मार्च में ग्यारह तारीख को तो यहाँ पर एन रख दिया, अक्टूबर में ग्यारह तारीख को तो यहाँ पर एन रख दिया, कोई दिक्कत। Next, only one person buy the house between N and J, N और जे के बीच एक पर्सन है तो जे को यहाँ रख देंगे, एक छोड़ करके जे को यहाँ रख देंगे। नेक्स्ट है M buy three months before J but on the even number date. अब ये बड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है कि M buy three months before J है, एम जो है जे से थ्री मंथ्स बिफोर, मतलब बीच में दो महीने होंगे। ध्यान दीजिए, एम फॉर मंथ्स तो ऐसे एम लिख दीजिएगा, पी फॉर पर्सन होता है ना, M for months P for person, तो कभी मंथ बोलता है कभी पर्सन बोलता है, इस चीज को ध्यान में रह करके सॉल्व करना। ठीक है, तो क्या कहता है, एम जो है वह थ्री मंथ्स बिफोर है जे के, और साथ में लिखा है बट, बट मतलब किसकी बात हो रही है, एम की बात हो रही है। एंड और बट मतलब जो भी सबसे आगे लिखा होता है उसी की बात होती है ना। एंड और बट का मतलब फर्स्ट पर्सन जो आगे है उसको हम फर्स्ट पर्सन बोलते हैं, और जो बाद में उसको हम सेकेंड पर्सन बोलते हैं ना। तो यहाँ पर बट लगा, बट मतलब एम की बात हो रही है, ठीक है। एंड लगा होता तो भी एम की बात थी। एंड और बट का मतलब फर्स्ट पर्सन, फर्स्ट पर्सन मतलब जो आगे आए, सेकेंड पर्सन मतलब जो बाद में आए। तो एंड और बट का मतलब फर्स्ट पर्सन, हूँ, हूज और हूज, विच का मतलब सेकेंड पर्सन, हूँ, हूज और विच का मतलब सेकेंड पर्सन, मतलब जे की बात होती है। तो अभी फिलहाल बट लिखा, बट मतलब एम की बात है कि but on an even number date, मतलब एम कहाँ है, इवन डेट में, और इवन डेट आपके पास ट्वेंटी फोर है, तो यहाँ पर आ जाएगा एम ट्वेंटी फोर तारीख को होगा। क्लियर है। अब जे दो छोड़कर ऊपर एम रखने की इसमें ना जगह है और ना अच्छा मंथ है, ध्यान देना यहाँ पे मंथ है। तो देखो अब आपको अगर मंथ है तो मार्च के बाद अप्रैल, मई और जून, आपके सामने जे तो क्लियर ही है। बात समझ में आ रही है कि मार्च के बाद क्या होता है, अप्रैल, मई और देन जून। तो देखो जरा मार्च और जून के बीच दो महीने का गैप हो जाएगा कि नहीं होगा, हो जाएगा। मार्च और जून के बीच दो महीने का गैप है अप्रैल और मई का। क्लियर। तो मार्च ही होगा। अब मार्च में एम को ट्वेंटी फोर को रखना तो ये आ जाएगा एम यहाँ और इस वाले में एम आएगा यहाँ ट्वेंटी फोर में। ये बात सबको समझ में आ गई कि नहीं आई? क्लियर है। इसको मैं थोड़ा अच्छे से बना देता हूँ। चलिए नेक्स्ट क्या है, more than two person buy the house between M and O. M and O के बीच दो से ज्यादा है तो दो छोड़कर रख नहीं सकता हूँ, दो से ज्यादा बोला उसने तो यहाँ पर आएगा ओ। इस वाले में एम है, दो नहीं रख सकता हूँ तो तीन भी रखूँ तो ओ आएगा यहाँ, क्योंकि मोर देन टू बोला है, दो से ज्यादा होना चाहिए, है ना। K buy the house on the same date as O, तो अगर ओ की बात करें तो ओ ट्वेंटी फोर को है तो के भी ट्वेंटी फोर को होगा, ट्वेंटी फोर में एक ही जगह खाली यहाँ पर के। इसमें फिर से ओ कहाँ है, ट्वेंटी फोर पर है तो ट्वेंटी फोर की एक ही जगह खाली है तो ये हो जाएगा के। क्लियर है, ठीक है। L does not buy the house in March, L March में नहीं है तो यहाँ पर एक ही ऑप्शन बचा एल को रखने के लिए, पर उसने मना किया इसलिए गलत हो गया। यहाँ पर एल के लिए क्या है, अक्टूबर आएगा तो ये वाला सही हो जाएगा। समझ में आया? तो जैसे ही उनकी सारी कंडीशन फुलफिल हो जाती है तो एक पॉसिबिलिटी सही हो जाती है और एक गलत हो जाती है। होपफुली सभी बच्चों को समझ में आया होगा। आप इसे कॉपी कीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चंस पर चलते हैं, ठीक है ना।
चलिए देखिए क्वेश्चन है आपका, Who among the following person buy the house on June 24? ये है अपना जून, इसमें 24 ये है, कौन है भाई? के है, तो के डायरेक्टली गिवन नहीं है, तो आगे पढ़ें। The one who buy immediately before N, क्या के एन के तुरंत पहले नहीं है। The one who buy two person after M, M के दो पर्सन बाद ही के है, तो बिल्कुल सही है, सी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, next, four of the following five are alike in a certain way based on the given arrangement and thus form a group. Which one of the following does not belong to that group? इसका मीनिंग क्या हुआ? Four of the following five are alike in a certain way, मतलब पाँच में से चार क्या होंगे? सिमिलर होंगे किसी न किसी वे में, एक डिफरेंट होगा, जो डिफरेंट वही आंसर है। मैंने कई बार सिखाया है, हर बार ही बताता हूँ, हर एक क्वेश्चन में बताता हूँ, हर एक पजल में बताता हूँ, हर एक वीडियो में बताता हूँ कि जहाँ भी ऐसी वर्डिंग मिल जाए आगे पढ़ने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। क्लियर? आप समझ जाए करिए कि ओड वन आउट है। पूरी रीजनिंग में, पजल बस में नहीं, पूरी रीजनिंग में कहीं भी ऐसी वर्डिंग मिले four of the following five, आप समझ जाइए कि क्या बताना है, ऑड वन आउट बताना। ठीक है, पहला ऑप्शन एन है, देखे जरा, फिर ओ है, फिर के एम और एल है, के एम और एल है। आप देखे जरा, ये अक्टूबर की दोनों है, ये मार्च के दोनों हैं और ये वाला जून का है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा? के हो जाएगा, क्योंकि के कहाँ? जून में है। ठीक है, तो यहाँ पर कभी मंथ लेता है, कभी डेट लेता है। अभी फिलहाल क्या लिया उसने? मंथ लिया है। मार्च में 31 होते हैं, अक्टूबर में 31 होते हैं। तो देखो यहाँ पर 11 और 24 को है एलो, यहाँ 11 और 24 को है, लेकिन ये 24 को के है, लेकिन जून महीने में, तो आंसर क्या हो जाएगा? के हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है आपका, which of the following statement is true with respect to final arrangement? कौन सा सही है? पहला, N buy the house in the same month as J, N जो है जे वाले महीने में है, तो देखे जरा ध्यान से, जे के महीने में क्या एन है? नहीं है, तो ये गलत हो जाएगा। अगला three person buy between M and L, M और एल के बीच थ्री पर्सन है, ये है एम और ये है एल, इसके बीच कितने? दो ही हैं, तो ये भी गलत है। K buy the house on an odd number date, K जो है ऑड डेट पर है, तो के तो चौबीस को है इवन में, तो ये भी गलत है। नन इज ट्रू, तो इसका आंसर जाएगा कोई भी सही नहीं है। ठीक है, समझ में आया? हाँ। नेक्स्ट, आपको तकलीफ है फिर से मिला देता हूँ मैं, देखो जरा, N buy the house in the same month as J, क्या एन हमारा जे के महीने में? नहीं, एन तो मार्च में है, जे अपना जून में है, तो गलत है। Three percent buy between M और एल, एम और एल के बीच क्या थ्री है? देखो जरा, एम और एल के बीच दो ही है, तो ये भी गलत है। K buy the house on an odd number date, K जो है इवन डेट में है चौबीस तारीख को, तो ये भी गलत है। तीनों गलत है, मीन्स नन इज ट्रू हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्या है? As many person buy the house before M as after, M के पहले जितने हैं उतने किसके बाद हैं, तो एम के पहले एक ही है तो एल के बाद एक ही हो जाएगा, तो आंसर जाएगा एल, ऑप्शन ई में है एल। ठीक है, नेक्स्ट है अपना how many person are buying house between N and K, N और के के बीच कितने लोग हैं, तो कितने लोग हैं? दो ही लोग हैं, एम और जे, तो आंसर हो जाएगा टू। क्लियर है? होपफुली सभी बच्चों को समझ में आया होगा। नाउ नेक्स्ट है question sixteen to twenty, try to solve everyone. Sixteen to twenty, try to solve everyone.
चलिए देखिए जरा, कहता है एट पर्सन्स हैं P Q R S T U V and W are attending the seminar on two different dates, either six और सेवन ऑफ फोर डिफरेंट मंथ्स, अप्रैल मई जून एंड जुलाई। ठीक है, तो हम फटाफट क्या लिखेंगे, सारे मंथ लिखेंगे। आठ लोग हैं, चार महीने, हर एक महीने की दो तारीख है, तो लिख देते हैं April, then May, then June and July. हर एक महीने की दो तारीख, दो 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 दो। यहाँ भी हर एक महीने की दो तारीख, दो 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 एंड दो। ठीक है, चलिए तारीख का नाम क्या है, सिक्स एंड सेवन, तो ऐसे लिख देते हैं सिक्स और सेवन। ठीक है, कहता है S attend the seminar on an odd number date of the month which has an even number of days. Even days में है लेकिन ऑड डेट में है। ठीक है, तो जो एस है अपना ऑड डेट अपने पास सात तारीख है, तो एस जो है वो सात तारीख को है, और इवन डेट में, डेट वाले इवन डे वाले महीने में है तो तीस दिन वाले महीने में होगा, है ना। फिर से समझिए जरा, S attend the seminar on an odd number date, date जो है वो क्या होनी चाहिए, ऑड। तो आपके पास दो ही डेट है, या तो छह है या सात है। हर एक महीने में पहले छह आएगी फिर सात आएगी, तो सात तारीख को लेना पड़ेगा आपको, तो यस सात तारीख को है। और कहता है of the month which has an even number of days, even days तो थर्टी और थर्टी वन दो ही तरीके के आपके पास महीने दिए हैं, फरवरी तो दिया ही नहीं है। तो अप्रैल में थर्टी डेज होते हैं, जून में होता है, तो मतलब अप्रैल के सात तारीख को या फिर जून की सात तारीख को रहेगा एस। तो अप्रैल में सात को या तो यहाँ पर हो गया एस, या तो फिर अपना जून में सात तारीख को तो यहाँ पर रहेगा एस। तो दोनों ही पॉसिबिलिटी हमने कंसीडर कर ली, क्योंकि हमको नहीं पता कौन सा सही है, आगे चल के क्लियर हो जाएगा। ठीक है, आगे कहता है only two person attend between S and T. S and T के बीच केवल दो पर्सन है, तो दो छोड़कर यहाँ पर आ जाएगा टी, इसमें दो छोड़कर यहाँ पर आ जाएगा टी। ठीक है, नेक्स्ट क्या है, R attend the seminar immediately before P in the same month. P के तुरंत पहले लेकिन सेम मंथ में है कौन, आर। तो सेम मंथ में तो दोनों सेम मंथ नहीं कौन से हो सकते हैं। ठीक है, पी से तुरंत पहले है आर, यहाँ पे ऐसे लिख दिया इमीडिएट, ध्यान से सुनिएगा, तो R attend the seminar immediately before P in the same month. तो आर क्या है, पी के तुरंत पहले है और दोनों ही क्या है, सेम मंथ में, तो ऐसे लिख देते हैं सेम मंथ है।
क्लियर। अब देखो यहाँ भी हो सकता है पी आर, यहाँ भी हो सकता है पी आर, सेम कहानी, यहाँ पी आर, यहाँ पी आर। तो अभी हमको पता नहीं, इसलिए हम जरा सा आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो आगे क्या कहता है, only four person attend between P and V. P and V के बीच कितने हैं, फोर पर्सन हैं, ठीक है। और W attend the seminar immediately after Q, Q के तुरंत बाद कौन है, डब्ल्यू है, तो यहाँ पे ऐसे लिख देते हैं इमीडिएटली। क्लियर है। अब आइए सॉल्व करते हैं। तो पी के पहले आर को रखना सेम मंथ में। अगर मैं इसको रखता हूँ पी और इसको रखता हूँ आर, तो पी एंड वी के बीच चार परसेंट, देखो जरा एक दो तीन चार, यहाँ पर आएगा वी, किंतु यहाँ तो वी रखने की जगह नहीं है, मतलब ना ये पी है ना ही आर है, तो ये कंफर्म हो गया कि ये पी एंड आर नहीं हो सकते। जब ये पी एंड आर नहीं हो सकते तो कहाँ होंगे, यहाँ होंगे पी एंड आर। ये पी होगा, ये होगा आर, क्योंकि पी के पहले ही आर को रखना है। क्लियर है। तो क्या बोला तो उसने, पी एंड वी के भी चार परसेंट है, तो देखो वन टू थ्री फोर, यहाँ पर आ जाएगा वी, कोई दिक्कत। अब क्यू के नीचे है डब्ल्यू, वो भी तुरंत है, तो यहाँ पर रख देंगे क्यू, इसके तुरंत नीचे डब्ल्यू है। यहाँ पर उसने ये नहीं कहा कि सेम मंथ में होना चाहिए, सिर्फ बोला इमीडिएट बिलो, तो क्यू के तुरंत नीचे डब्ल्यू हो गया। अब एक जगह बची तो एक नाम भी बचा होगा, पढ़िए जरा कौन बच गया है, उसी को यहाँ पुट कर दीजिए। तो P Q R S T U, U बच गया है तो यू को यहाँ रख देते हैं। तो जब आपका ये वाला पॉसिबिलिटी पूरा सही हो गया तो यहाँ पर जाने की जरूरत ही नहीं है। क्लियर है। होपफुली सभी बच्चों को समझ में आया होगा। आप इसे कॉपी कर लीजिए, फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
चलिए देखिए जरा, कहता हूँ among the following person attend the seminar on May 6। देखिए जरा ये मई है, 6 तारीख है, कौन है, टी है, तो आपका बी ऑप्शन में दिया हुआ है टी, ठीक है। Next, how many months are there between the months in which S and Q attend the seminar. ध्यान दीजिएगा, हाउ मेनी मंथ्स बोला, पर्सन नहीं बोला है। तो एस किस महीने में है भाई, एस जो है अपना जून महीने में है, और क्यू, क्यू किस महीने में है भाई, क्यू जो है अपना मई महीने में है। तो मई और जून के बीच कितने महीने होते हैं, कुछ भी नहीं होता, मई जून तो कंटिन्यू होते हैं, तो आंसर हो जाएगा नन, ठीक है, क्लियर है। Next, which of the following pair attend the seminar in the month of June. जून में किसने किया है, तो जून में किसने किया है, डब्ल्यू एन एस ने किया है, तो डब्ल्यू एन एस पहला ही ऑप्शन सही हो गया, ठीक है। नेक्स्ट है आपका in which of the following month and date does V attend the seminar. V किस महीने में है, किस डेट को है, 6 तारीख में जून को है, सॉरी जुलाई को है, तो जुलाई 6 हो जाएगा, ठीक है, समझ में आ रही बात। नेक्स्ट है फोर ऑफ द फॉलोइंग, क्या सिखाया था मैंने, ऐसी वर्डिंग मिले तो आगे नहीं पढ़ने का, समझ जाइए कि 5 ऑप्शन हैं, इनमें से 4 ऑप्शन सिमिलर होंगे, एक ऑप्शन डिफरेंट होगा, जो डिफरेंट वही आंसर होगा, क्लियर है। तो पहला ऑप्शन आपका पी है, देखें जरा पी कहाँ है, यहाँ पर है, देन टी है, टी ए है, देन यू क्यू भी, यू फिर क्यू फिर है भी। तो देखो ये दोनों क्या है, सेम मंथ में, जुलाई जुलाई में, पी जो है अप्रैल में है, और ये टी और क्यू कहाँ, मई में है। तो देखो मई क्या है 31 डेज का, जुलाई 31 का, तो ये दोनों 31 डेज में, ये दोनों 31 डेज में। पी जो है वो अप्रैल में जो कि 30 डेज में होता है, तो आपका ऑप्शन हो जाएगा ए ऑप्शन जो कि पी कहलाएगा, ठीक है। समझ में आया, होपफुली सभी को समझ में आया होगा। मैंने कई बार सिखाया है, कभी डेट लेता है कभी डे लेता है, तो इस चीज को ध्यान में रख के सॉल्व करना है, ठीक है। Now question number 21 to 25, try to solve everyone.
चलिए देखिए, कहता एट पर्सन्स हैं P Q R S T U V and W were born on two different dates, either 5 or 10 of four different months, Jan, Feb, March and April. तो हर एक महीने में दो तारीख हैं और चार महीने हैं, तो फोर टू जा एट हो जाएगा। तो हम फटाफट लिख लेते हैं, ये हो जाएगा जैन, देन आएगा फेब, देन आएगा आपका मार्च और देन आएगा अप्रैल। ठीक है, हर एक महीने में दो तारीख है तो टू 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 टू। ठीक है, यहाँ पे two then two then two then two, कोई दिक्कत। डेट भी लिख देते हैं ऊपर पाँच और दस, ताकि भूले ना, याद रहे। हर एक बार लिखने की जरूरत नहीं है, दिमाग में रखता है आदमी कि भाई पहले पाँच आएगी फिर दस आएगी, और हर एक महीने में पहले पाँच होगी फिर दस होगी, तो हर एक महीने की दो तारीख है, पाँच और दस, पाँच और दस। क्लियर। आगे कहता है Q was born in Feb. अब फेब में आपका दो तारीख है, तो या तो हो सकता है कि क्यू जो है पाँच तारीख में हो फरवरी में, या फिर हो सकता है दस तारीख हो, तो दोनों पॉसिबिलिटी हमने कंसीडर कर लिया क्यू के लिए। ठीक है, आगे क्या कहता है, only two person were born between Q and W. Q and W के बीच केवल दो लोग हैं, तो देखो ऊपर तो यहाँ नहीं जाएगा, यहाँ दो छोड़कर यहाँ डब्ल्यू नीचे आ जाएगा, इसमें दो छोड़कर डब्ल्यू ऊपर भी जा सकता है नीचे भी जा सकता है। ठीक है, तो अभी लिख लेते हैं, दो छोड़कर डब्ल्यू यहाँ भी हो सकता है, दो छोड़कर डब्ल्यू यहाँ भी हो सकता है। क्लियर है। नेक्स्ट है, आगे क्या बोलता है, as many person born after W as before S, जितने डब्ल्यू के बाद है उतने एस के पहले हैं। तो यहाँ देखो डब्ल्यू के बाद दो लोग हैं तो एस के पहले दो चाहिए, तो एस यहाँ आएगा, किंतु यहाँ जगह खाली नहीं तो ये तो बाहर हो गया, खत्म कहानी। अब बचा है आपका ये वाला, तो डब्ल्यू के बाद एक तो एस के पहले एक, डब्ल्यू के बाद सारे, तो ये तो हम तुरंत क्या करते हैं, यहाँ पर लिख देते हैं डब्ल्यू, यहाँ पर लिख देते हैं क्यू, ठीक है, यहाँ पर लिख देते हैं, अच्छा दोनों में डब्ल्यू मत लिखो, एक में क्यू तो फिक्स ही है, चाहो तो है ना, बात समझ में आ रही है, है ना। तो यहीं पर हमने देखो सबको पता है कि क्यू है फिक्स है, अब डब्ल्यू का फिक्स नहीं था तो एक में डब्ल्यू ऊपर ले लिया, एक में डब्ल्यू नीचे, तो यहाँ पर ले लेते, ऊपर डब्ल्यू लिख दिया, तो इसको मिटा देता हूं मैं।
थोड़ा सा इरेजर को छोटा करता हूँ, इस डब्लू को मैं मिटा देता हूँ, कोई दिक्कत? समझ में आ रही बात? हाँ, तो एक में डब्लू ऊपर हो गया, एक में डब्लू नीचे हो गया, यहीं पर हमने बाजू में एक और पॉसिबिलिटी बना दी है। क्लियर है, समझ में आ रही बात? ये एक और पॉसिबिलिटी बन गई है, तो ये क्यू फिक्स हो गया यहाँ पर, लेकिन दो छोड़ का डब्लू ऊपर चला गया, दो छोड़ का डब्लू नीचे आ गया, तो एक ये चलेगा और एक ये चलेगा। आगे क्या बोलता है, आर वाज बोर्न ऑन, ठीक है, तो ये लाइन अभी हमने बैठाई नहीं, as many person born after W as before R, जितने डब्लू के बाद हैं उतने ही एस के पहले हैं। तो देखो इस वाले में डब्लू के बाद सारे ही हैं, तो एस को यहाँ रख दीजिए, एस के पहले सारे हो गए। इसमें डब्लू के बाद एक ही है तो एस को यहाँ रख दीजिए, तो एस के पहले एक ही हो जाएगा, एस के पहले एक, डब्लू के बाद एक। इस वाले में डब्लू के बाद सारे हैं तो एस के पहले सारे हो जाएँगे। क्लियर? आगे क्या कहता है, R was born on an even number date before V but not immediately before V. R V के पहले लेकिन तुरंत पहले नहीं और इवन डेट में है, तो इवन डेट जो है आपके पास क्या है, आर के लिए इवन डेट है आपके पास दस तारीख, तो आर दस तारीख को है, वी के पहले है लेकिन तुरंत पहले नहीं है, इमीडिएट नहीं होना चाहिए। क्लियर है, समझ में आ रही बात? R was born on an even number date before V but not immediately before V. तो देखो जरा आर वी के पहले कहाँ पॉसिबल है, यहाँ पर तुरंत पहले रख नहीं सकता हूं मैं। अच्छा आर को दस ही तारीख को रखना, तो दस तारीख हर एक महीने की पहले पांच है, फिर दस है तो दस बाद में आएगा। तो यहाँ का दस ब्लॉक है, यहाँ का दस ब्लॉक है, एक यही दस खाली है और एक ये दस खाली है, पर ये वाला तो दस ले ही नहीं सकता हूँ क्योंकि आर को पहले रखना भी के, तो ये हो जाएगा हमारा आर और ये भी के पहले तो भी हो जाएगा यहाँ। इस वाले में बात करूं तो देखो दस तारीख एक ये खाली है, दूसरा दस तारीख यहाँ तो क्यों रखा है, दूसरा दस तारीख ये खाली है, ठीक है, और ये तो खाली नहीं। तो अगर मैं इसको लेता हूँ आर को तो भी को यहाँ लेना पड़ेगा क्योंकि भी के पहले बोला था आर, लेकिन भी के पहले बोला लेकिन इमीडिएट बिफोर नहीं बोला तो भी यहीं रखना पड़ेगा, ऑप्शन ही नहीं है तो इमीडिएट हो जाएगा तो पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पर आ जाएगा आर, और भी के पहले तो भी यहाँ कहीं भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है, भी यहाँ भी हो सकता है, भी यहाँ भी कहीं भी हो सकता है। क्लियर है? आगे बढ़ते हैं। P was born immediately after T, P जो है टी के तुरंत बाद है, है ना, और आगे कहता है both were born in the same month, दोनों ही सेम महीने में है। तो जो है पी जो है, P was born immediately after T है, पी जो है टी के तुरंत बाद है, इमीडिएटली है, दोनों सेम महीने में है। तो देखो कौन से दो महीने, इस वाले में दो लगातार कोई भी सेम महीना खाली है क्या? नहीं, तो ये ऑप्शन गलत हो गया। इस वाले में देखो ये खाली है तो यहाँ पर आएगा टी, यहाँ पर आएगा पी, अब बचा हुआ आपका जो वी था उसको हम रख देंगे यहाँ। क्लियर? तो देखो जरा ये पूरा अरेंज हो गया और यही वाला हमारा सही है, क्योंकि उसने कहा था टी के तुरंत नीचे पी रखना है और दोनों एक ही महीने में होना चाहिए, तो मार्च में हो जाएगा। होपफुली सभी को समझ में आया होगा। आप इसे कॉपी कर लीजिए, फिर हम लोग क्वेश्चंस पर चलते हैं।
चलिए आइए, फोर ऑफ द फॉलोइंग क्या बताया था मैंने, जहाँ भी ऐसी वर्डिंग मिले आगे पढ़ने की जरूरत नहीं है, समझ जाया करिए कि क्या होता है। ऑड वन आउट है, पाँच ऑप्शन है, उनमें से चार सिमिलर है, एक डिफरेंट है, जो डिफरेंट वही आंसर है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन आपका डब्लू है, डब्लू देखिए जरा पाँच जनवरी को है, देन पी है, पी कहाँ है, दस मार्च को है, फिर वी है, फिर टी है, फिर यू है, वी है, फिर टी है, फिर यू है। अभी देखें जरा आप यहाँ से, तो यहाँ पर अप्रैल में एक है, मार्च में दो हैं, फेब में एक है और जैन में। तो इसका ये मतलब हो गया कि यहाँ पर मंथ का तो कोई रोल ही नहीं, क्योंकि हर एक महीना आ गया। अब बची डेट, तो देखो ये पाँच तारीख को है, ये भी पाँच को है, ये भी पाँच को है, ये दस को है और ये भी पाँच को। तो सिर्फ यही पी है जो दस तारीख को, बाकी सारे पाँच को हैं। तो डिफरेंट कहलाएगा पी जो बी ऑप्शन में, ठीक है। यहाँ पर डेट लिया, कभी डेट लेता है, कभी डेट के बाद डे लेता है। डे मतलब किस महीने में कितने डे होते हैं, ठीक है, thirty days, thirty one days, twenty eight days, ऐसा करके। कभी डेट लेता है, कभी डे लेता है, ध्यान से करना इस चीज को। अभी क्या लिया उनने, डेट लिया है, ठीक है। नेक्स्ट है, who among the following person was born in March. March में कौन है, तो मार्च में कौन है भाई, है ना, टी है और पी है, दोनों ही है। तो यहाँ पर टी भी दिया है, पी भी दिया है, means both A and C, option E हो जाएगा। क्लियर है क्या, ठीक है। Next, Q was born on which of the month and date. तो जो क्यू है वो कब है, दस तारीख को है फरवरी में, मतलब दस फरवरी को है क्यू। तो दस फरवरी कहाँ है आपका, ऑप्शन सी है, तो यहाँ पर हो जाएगा दस फरवरी क्यू का ऑप्शन सी, ठीक है। Now next, how many person were born after V. V के बाद कितने लोग हैं, तो वी के बाद एक ही है, वन, तो आंसर जाएगा वन। क्लियर है। नाउ नेक्स्ट है, Who among the following person was born on January 5? जनवरी 5 को कौन भी डब्लू है, तो डायरेक्टली आपको डब्लू ऑप्शन में नहीं दिया है तो यहाँ से कट कर दिया। आगे कहता है the one who was born immediately before R, जो भी आर के तुरंत पहले है, तो आर के तुरंत पहले डब्लू ही है ना, तो option B is the correct option. ठीक है, समझ में आया? होपफुली हर एक बच्चे को समझ में आया होगा। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट क्लास में। तब तक आप अपनी सेहत का ध्यान रखिए और खूब मेहनत करके पढ़ाई कीजिए। ठीक है, चलिए बाय बाय, टेक केयर।